कबीरदास जी की जन्ती पर जाने उनसे जुड़ी कुछ रोचक बाते एवं तत्त्य। आज यानी 22 जून को संथ कबीरदास जी की जन्ती मनाई जारी है। संथ कबीरदास का जन्म चेश्ट पुर्णीमा के दिन काशी में हुआ था। और वह मद्यकालीन भक्ती आंदोलन के अक्रणी कवी थे। बताने कि उनका जन्म काशी में हुआ था और उन्होंने मरने के लिए मगहर को चुना था। ऐसा करने के पीशे उनकी एक बहुत बड़ी कारण छिपी हुई है। दरसल उन्होंने अपने मरने के बाद कुछ ऐसा किया था जिससे हिंदू और मुस्लिम दोनों समुदाये हैरान हो गए थे। आईए बताते हैं कि उन्होंने ऐसा क्या किया था। संतकबीर दाश जी मद्धिकालीन भक्ती आंदोलन के अग्रणी कवी थे और उन्हें हिंदू और मुस्लिम दोनों ही समुदाये के लोग पहुत पसंद करते थे। उन्होंने हिंदू मुस्लिम की एकता की ऐसी मिशाल पेशकी की लोग हैरान रह गय थे। संतकबीर दाश जी का जन्म सन 1398 जेष्ट में पुर्णीमा का दिन काशी में हुआ था। उनके पिता का नाम नीरू और माता का नाम नीमा था। काशी में पैदा होने के बाद भी संतकबीर दाश जी ने अपने मृत्यों के लिए मगहर को चुना था जो कि लखनओ से लगभग 240 किलोमेटर की दूरी परस्ती थे। उन्होंने यह फैसला इस वज़ा से लिया था क्योंकि उस समय लोगों के मन में एक भ्रहम था जो कि व्यक्ति मगहर में मरता है उसे स्वर्ग में जगह नहीं मिलती है। लोगों का यही अंध विश्वास तोड़ने के लिए संत कविर्दास ची की मिर्थ्यू मगहर में हुई थी। तो संत कविर्दास ची की आत्मा उन सभी के पास आई। और लोगों से कहा कि मैं ना तो हिंदू और ना ही मुसल्मान हूँ। मैं दोनों था, मैं कुछ भी नहीं था, मैं ही सब कुछ था, मैं दोनों में इश्वर को पहचानता हूँ, ना कोई हिंदू है और ना कोई मुसल्मान, जो मोह से मुख्त है उसके लिए हिंदू और जो मुसल्मान एक ही है, कफन हटाओ और चमतकार देखो, बता दे कि कविर द